दोस्तों हम आप लोगों को आज switchboard पूरा setup करके दिखाने वाले हैं यहाँ पर हम socket लगाने वाले हैं और तीन switches लगाने वाले हैं और एक MCB लगाने वाले हैं switchboard के अंदर अब इसकी wiring की तरह से की जाती है यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके पीछे की बात करें तो कुछ इस तरह का interface देखने को मिलता है इसके नीचे वाले area के अंदर आपको एक looping wire connect कर देना है इस तरीके से यहाँ पर एक red वाले wire लेना है और आपको एक socket के line वाले हिस्से में लगाना है और यही हिस्सा आपको switch के अंदर add कर देना है यानिके switch से यह socket work करेगा यहाँ पर एक और टुकड़ा लेना है MCB के नीचे वाले भाग में add करना है और इसे looping वाले area में connect कर देना है इस तरीके से यहाँ पर mail line की जो wiring है वो बिल्कुर final हो चुकी है यहाँ पर आपको face connection MCB के उपर वाले area में और neutral आपको socket में और earthing आपको socket के उपर वाले area में अब यहाँ पर दो point बचते हैं इसमें से दोनों switch जो खाली है उन दोनों switch के अंदर आपको दोनों point को add कर देना है इस तरीके से wiring जो है final हो चुकी है इस तरह की अब इस board को installation करने वाले हैं तो यहाँ पर simply आप इस तरह स installation कर सकते हैं और यह working करने के लिए एकदम तया है